Hello everyone, welcome to the channel of KV TEACHERS GUILD. बच्चों, आज इस वीडियो में हम लोग थर्ड क्लास EVS का जो चैप्टर है आपका अ Beautiful Cloth, इसकी एक QUIZ करने वाले हैं। चैप्टर आपको पहले पढ़ाया जा चुका है, हमने NCERT और एक्स्ट्रा Question Answers इसके कवर कर लिए थे। होपफुली चैप्टर आपको समझ में आ गया होगा। वैसे भी बहुत लेंदी चैप्टर नहीं है, अगर आप NCERT से जाए तो सिर्फ एक ही पेज का चैप्टर है ये आपका, क्योंकि सेकेंड पेज में तो आपको एक एक्टिविटी दी हुई है, बट जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं चैप्टर से वो सब अभी हम कवर करेंगे और देखेंगे कि आपको कितने क्वेश्चंस इनमें से आते हैं, कितने अच्छे से आप प्रिपेयर्ड हैं अपने एग्जाम्स के लिए। तो शुरू करते हैं। कोई भी बच्चा न्यू हो चैनल पर तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Okay, first question is a dupatta is a long piece of dash cloth. Dupatta जो है वो कैसे कपड़े का एक बड़ा सा पीस होता है। आपके ऑप्शंस हैं ए स्टिच्ड, स्टिच मतलब होता है सिला हुआ, बी अनस्टिच जिसको सिलने की ज़रूरत ना पड़े, सी वुलन ऊन का होता है, या फिर D none of these. Dupatta आपका a long piece of what type of cloth it is, a stitch cloth, long piece of stitched cloth, long piece of unstitched cloth, या फिर long piece of woollen cloth. Second question, a cloth like a dupatta can also be worn as a, एक दुपट्टा जो है उसको आप और किस तरीके से कैरी कर सकते हैं। आपके ऑप्शंस हैं ए एज लुंगी, दुपट्टे से आप लुंगी बना सकते हैं, बी एज टर्बन, टर्बन आप पगड़ी बना सकते हैं, या फिर सी एज चुन्नी, या फिर option D all of these. दुपट्टे को आप इनमें से किस तरह से कैरी कर सकते हैं, एज लुंगी, एज टर्बन, उससे टर्बन बना सकते हैं, चुन्नी की तरह उसको ले सकते हैं, या फिर D all of these, all are correct. Third question is all pieces of cloth have dash running along their length and breadth. किसी भी कपड़े में क्या चीज़ से कपड़ा लेंथ और ब्रेथ में जुड़ के मिलके बनता है। आपके ऑप्शंस हैं ए थ्रेड्स धागे, बी स्ट्रिंग्स तार, या फिर सी एम्ब्रॉयडरी, और डी नन ऑफ these. इसको तो हटा दीजिए क्योंकि इनमें से एक सही आंसर है ही। इजी क्वेश्चन है। जो क्लोथ है वो किससे बनता है जो लेंथ और ब्रेथ के अलोंग रन करते हैं उसके, थ्रेड्स, स्ट्रिंग्स, एम्ब्रॉयडरी, धागे, तार या फिर कढ़ाई। अगला क्वेश्चन है, Sajida was thinking about dash in her dreams. Sajida अपने सपने में किसके बारे में सोच रही थी? आपके ऑप्शंस हैं ए शॉल, बी साड़ी, सी दुपट्टा। साजिदा अपने सपने में किस चीज़ के बारे में सोच रही थी? शॉल के बारे में, साड़ी के बारे में, या फिर दुपट्टे के बारे में? Next question, what did Sajida sister give her? Sajida की सिस्टर ने उसे क्या दिया? ऑप्शंस हैं आपके A a cloth, B a chadar, C a dupatta.
साजिदा की सिस्टर ने उसको क्या दिया? क्लोथ, चादर या फिर दुपट्टा। अगला क्वेश्चन है which cloth you wear in summer. इनमें से कौन सा क्लोथ आप समर्स में पहनते हैं, गर्मियों में पहनते हैं? ए आपको एक हाफ पैंट दी हुई है, बी, बी एक स्वेट शर्ट दी हुई है, सी एक हाफ स्वेटर दिया हुआ है, half sleeve sorry. A, B और C, which of these clothes you will wear in summers. Next question, जो भी आपके सही आंसर्स हैं आप लिखते जाइए, वीडियो के एंड में सारे करेक्ट आंसर्स आपको बता दिए जाएंगे जिससे आप क्रॉस चेक कर सकते हैं। Cotton clothes are obtain from, cotton cloth आपको किससे मिलते हैं? आपके ऑप्शंस हैं ए, ये देखिए एक वॉर्म आपको दिया हुआ है कीड़ा, बी वुल, या फिर सी इस पेड़ से। कॉटन क्लोथ, कॉटन के जो कपड़े हैं जो आप गर्मियों में पहनते हैं, क्योंकि जो स्वेट है उसको वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, सोख लेते हैं और बॉडी को जो है आपको कूल रखते हैं, ठंडा रखते हैं, वो किस चीज़ के बने होते हैं, वो किससे बनते हैं? ये जो, अ, आपका वॉर्म बनाता है या फिर वुल से, या फिर इस पेड़ के जो ऊपर ये आपके बर्ड्स लगी हुई हैं और उसमें वाइट जो चीज़ें हैं उससे। मैं नाम नहीं बता सकती, अदरवाइज ऑब्वियस हो जाएगा आंसर। चलिए आगे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका eighth question, identify the block printing. इनमें से कौन सी ब्लॉक प्रिंटिंग है? प्रिंटिंग के बारे में आपको बताया हुआ है चैप्टर में। कपड़े के ऊपर जब आप प्रिंट करते हैं ब्लॉक्स को यूज़ करके, उसको ब्लॉक प्रिंटिंग कहते हैं। आपके ऑप्शंस हैं A this one, B this या फिर C this. Type of printing आप जानते होंगे, तो इनमें से बताइए कौन सी ब्लॉक प्रिंटिंग है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपको ब्लॉक्स यहाँ पर दिखाए हुए हैं कि इन पे अलग-अलग टाइप के डिज़ाइंस हैं। देखिए इनको कलर कर, कलर में रंगते हैं और फिर ब्लॉक्स लगाए जाते हैं कपड़ों के ऊपर, जिससे कि उन पे वो शेप रिपीटेडली आते हैं और एक पैटर्न जैसा आपको दिखता है। अगला क्वेश्चन है which of the following is traditional dress of Maharashtra. इनमें से महाराष्ट्र की ट्रेडिशनल ड्रेस कौन सी है? ऑप्शन ए, बी या फिर सी। इन तीनों ड्रेसेस में से महाराष्ट्र की ट्रेडिशनल ड्रेस बताइए कौन सी है। Okay, next question, dash is a synthetic fibre. इनमें से कौन सा एक सिंथेटिक फाइबर है? फाइबर दो तरीके के होते हैं, one is natural and the other is synthetic, जो मैन मेड होता है। तो कौन सा सिंथेटिक है? आपके ऑप्शंस हैं A nylon, B silk, C wool, D cotton. इनमें से कौन सा फाइबर सिंथेटिक फाइबर है? नाइलॉन, सिल्क, वुल, कॉटन, जो कि मैन मेड है, मशीन्स में बनता है, केमिकल्स के थ्रू फैक्ट्रीज में बनाया जाता है।
अगला क्वेश्चन है, the given picture is made up by. ये आपकी वेजिटेबल को कट करके उससे एक पेंटिंग बनाई हुई है। आप बताइए किस वेजिटेबल से कट करके जो पीसेज हैं यहाँ पर ये लगाए हुए हैं, ये इनको देखिए, ये तो आपके ब्रश से किया हुआ है। This I am sure आपको स्कूल में अगर आप जा रहे होते, कोरोना की वजह से शायद नहीं जा रहे होंगे, आपको स्कूल्स में भी ये एक्टिविटीज़ ज़रूर कराई जाती है। आपकी मैम बोलती हैं कोई डिफरेंट वेजिटेबल्स को के ब्लॉक से आपको कोई पेंटिंग बनाने के लिए। सो ये कॉलीफ्लावर के पेंटिंग है, कॉलीफ्लावर से बनी है, बिटर गार्ड से बनी है, लेडी फिंगर या फिर लेमन। फूल गोभी, बिटर गार्ड आपका करेले को कट करके उससे भी प्रिंटिंग होती है, या फिर लेडी फिंगर से बनी है जिसको आप भिंडी बोलते हैं, फिर lemon. Okay, twelfth question is silk is obtained by. Silk आपको किससे मिलता है? आपके ऑप्शंस हैं ए बी, बी बी मतलब मधुमक्खी, बी वॉर्म कीड़ा, या फिर सी फ्रॉम ट्री। सिल्क बहुत ही शाइनी क्लोथ होता है, तो वो आपको कहाँ से मिलता है? बी से, वॉर्म से, या फिर पेड़ों से मिलता है सिल्क जो फाइबर है। Next question, why we wear clothes? हम लोग कपड़े क्यों पहनते हैं? आपके ऑप्शंस हैं A to cover our body, आपकी बॉडी को कवर करने के लिए, B to protect us from bad weather, bad weather गर्मी या ठंड से अपने आप को बचाने के लिए, या फिर C both A and B are correct, दोनों ही सही है। ये क्वेश्चन वैसे भी आ जाता है आपको जनरली वन मार्क या टू मार्क में, why we wear clothes, write two reasons, वो आपको पता होनी चाहिए। Why do we wear clothes to cover our body, to protect us from bad weather, या फिर both are correct. Next question, which of the following cloth is stitched? आपको यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना है इनमें से कौन सा एक कपड़ा स्टिच्ड है जिसको सिलना पड़ता है। तीन अनस्टिच होते हैं। आपके ऑप्शन है दुपट्टा, साड़ी, शॉल, लहंगा। इनमें से कौन सा क्लोथ स्टिच्ड होता है? Dupatta, sari, shawl, lehenga. Next question is mekhela chador is popular dress of. Mekhela chador जो है ये आपको पिक्चर में भी दिखाया हुआ है यहाँ पर, ये कहाँ की एक फेमस ड्रेस है? आपके ऑप्शंस हैं A Rajasthan, B Assam, C Kerala. Mekhela chador कहाँ की फेमस ड्रेस है? राजस्थान। आपने अगर वर्कशीट देखी है ना, वर्कशीट में सारे क्वेश्चंस कराए हुए हैं आपको मैंने, तो अगर आपने वर्कशीट की वीडियो देखी definitely you will be able to get most of the answers. Rajasthan, Assam, Kerala. चलिए last question, wool is obtain from. Wool आप कहाँ से ऑब्टेन करते हैं? Plant, sheep, worm. Plant पेड़ से मिलती है ऊन आपको, शीप से मिलती है भेड़ों से, या फिर वॉर्म कोई कीड़ा है जो कि इसको बनाता है।
ये थे आपके 16 questions. Now I am going to tell you all the answers. जहाँ पर भी आपने आंसर्स लिखे ओपन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर है B, second D, third A, fourth C, fifth C, sixth A, seventh C, eighth A, ninth A, tenth A, eleventh C, twelfth B, thirteen C, fourteenth D, fifteenth B, sixteenth B. Out of 16 जितने भी आपके मार्क्स आए हैं कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। एंड, uh, कोई भी क्वेश्चन अगर रॉन्ग हो तो बैक जाके चेक ज़रूर कर लीजिएगा। दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, ये था आपका चैप्टर। आई थिंक दो और चैप्टर बचे हुए हैं आपके, उसके बाद आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा EVS का। So thank you so much for watching and wait for other videos to come.